हेलो बच्चों, मैं Shikha Learn Smart with Ashok Bakaria की क्लासेस में एक बार फिर से वेलकम है। बच्चों, लास्ट जो हमने फिज़िक्स का सेशन लिया था उसमें हमने डिस्कस किया था कि आपकी ELECTRIC FIELD कैसी रहती है, आपकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, ELECTRIC FLUX, ये सारी जो चीज़ें थी हमने डिस्कस कर ली थी। अब उसके अंदर आपका एक लास्ट टॉपिक जो दो बचते थे जिसके अंदर हम ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी निकालते थे आपकी एक एक्सियल लाइन के अंदर, मैंने थोड़ा सा उसमें आपको पूरा सॉल्व करके नहीं दिया था, थोड़ा सा सिर्फ आपको बेसिक सा समझाया था कि कैसे आप फिगर लोगे और किस तरीके से उसको सॉल्व करोगे। तो आज क्या करेंगे हम, इसी को ही आगे करेंगे, लेकिन अच्छे तरीके से समझेंगे कि कौन सी चीज़ कैसे आएगी। तो electric field intensity at a point on the axial line, और इसको हम एंड ऑन पोजीशन भी कहते हैं। कई बार अगर आपका एंड ऑन पोजीशन पे आए तो आपने ये समझ लेना है। फिगर जो है वो मैंने आपको लास्ट सेशन में अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया था कि कौन सी चीज़ क्या है, लेकिन फिर से आपको बता देती हूँ। यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। और ये दोनों जो है एक डाइपोल है, ठीक है। डाइपोल के बाद इनके बीच का जो डिस्टेंस रहेगा कि they separated with the distance two L, clear. और ये क्या है, एज ए सोर्स चार्ज है। अब हमने क्या किया कि ये सोर्स चार्ज की फील्ड बनेगी। फील्ड भी मैंने आपको अच्छे से समझाई थी कि सोर्स चार्ज की फील्ड रहती है। और यहाँ पे एक हमने यूनिट पॉजिटिव चार्ज आपकी बुक में लिख रखा होगा, जिसका मतलब है कि प्लस वन एट पी पे, ठीक है। अब ये जो प्लस वन सी मीन्स कि वन जो चार्ज है वो क्या करेगा, आगे फील्ड बनाएगा। तो ये एज ए क्या है, एज ए टेस्ट चार्ज है और सोर्स चार्ज ये है। अब हमें क्या निकालना है कि आपकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी कब हो, कितनी होगी जब हमारा सोर्स चार्ज अगर हम नेगेटिव रखते हैं और टेस्ट चार्ज अगर हम प्लस वन रखते हैं, ठीक है। अगर हमारी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी क्या होगी अगर हम पॉजिटिव चार्ज रखेंगे source charge and test charge रखेंगे प्लस वन, ठीक। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी पहले हमें नेगेटिव चार्ज से निकालनी पड़ेगी, फिर हमें प्लस से निकालनी पड़ेगी, फिर दोनों को हम ऐड करके देखेंगे कि दोनों का रिजल्ट क्या रहेगा, क्लियर। तो अभी जो है यहाँ पे आपने कंस्ट्रक्शन अच्छे से समझ लेनी है कि consider dipole Q one and minus Q. Construction जो है बच्चों चीज़ हमने लिखनी है जो आपने बनाया है, कुछ बाहर का नहीं है कि बच्चे घबरा जाते हैं वो तीन चार लाइनें देख के कि पता नहीं क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी आपने फिगर में बनाया है वही आपको वहाँ पे लिखना है, ठीक है। चलें अब आगे। ओके, अब हम याद करते हैं आपकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी को। ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी क्या रहती थी बच्चों, अगर आपको याद होगा क्या थी, Coulomb force, Coulomb force by test charge, Coulomb force by test charge, ठीक है। अब हम बात करते हैं कूलम फोर्स क्या रहती थी। कूलम फोर्स किस किस के बीच में निकालेंगे, सबसे पहले हम आपका source charge negative and test charge plus one, फिर सोर्स चार्ज आपका plus Q and test charge plus one, clear. तो अभी अगर मुझे निकालनी है कूलम फोर्स बिटवीन किस किस के बीच में, प्लस वन और माइनस क्यू के बीच में, तो क्या आएगा, one by four pi epsilon naught and Q Negative, Q negative into one as a test charge and over distance जो भी आपका आ रहा है। मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ, इसके अकॉर्डिंग नहीं कर रहे हैं हम, हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि इस तरीके से आपकी कूलम फोर्स जो वो बन के आती है। नीचे आपका क्या रहेगा, टेस्ट चार्ज रहेगा जो कि कैंसिल आउट हो जाएगा। तो अगर आपको ये याद में आ गया होगा तो डायरेक्ट हम इसकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी लिखेंगे जब हम पॉजिटिव चार्ज पे थे। Clear? E positive is equal to, चलिए लिखिए आप, आप क्या लिखेंगे, ई पॉजिटिव मीन्स कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, बी से लेकर पी तक, ठीक है। चलिए लिखिए one by four pi epsilon naught Q positive as a test charge. जब हम यहाँ पे बच्चों ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, अगर मैं यहाँ पे वेक्टर नहीं लगा रही हूँ तो वो मैग्नीट्यूड फॉर्म है। जब मैं यहाँ पे वेक्टर लगा रही हूँ तो मुझे यहाँ पे ये आई करके कैप करके लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये एक ही एक्सिस में चल रहा है और इसकी कार्टेशियन फॉर्म भी मुझे लिखनी पड़ती है। और ये जो आई है मीन्स कि ये हमें क्या इंडिकेट करता है कि ये आई एक्सिस में। क्लियर होगी बात, ठीक है। इसको आप आई कैप ऐसे इसके साथ में भी जोड़ के लिख सकते हो, ऐसे करके आई कैप। क्लियर। अब देखिए distance between the two points कौन कौन सा, एक सोर्स चार्ज का और टेस्ट चार्ज का, मीन्स कि क्या, वी पी स्क्वायर यही आएगा, वी से लेके पी का स्क्वायर। अब आप वी पी फाइंड आउट कर सकते हैं, कितना वी पी निकलेगा, देखिए कितना निकलेगा, हमारे पास में आ जाएगा ये आर माइनस एल, क्या आएगा आर माइनस एल। तो आप क्या पुट कर दोगे ई प्लस के अंदर, इन वेक्टर फॉर्म के अंदर one by four pi epsilon naught plus का Q I and over R minus L का होल स्क्वायर, ये बन जाएगी इक्वेशन नंबर वन। बात समझ में आ गई। अब इसी तरीके से हम किसकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी निकालेंगे, आपके नेगेटिव चार्ज की, मीन्स कि यहाँ से ए से लेकर पी तक, तो वो डिस्टेंस कितना बन जाएगा, आर प्लस एल। तो लिख लीजिए। अब आपका यहाँ पे देखिएगा कि हमने इसको डायरेक्ट कैसे, मैंने ये समझा भी कल का आपको ये पूरा एक्सप्लेन कर रखा था, सिर्फ लास्ट का ही बचता था कि जो मैं अच्छे से नहीं बता पाई थी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी तो मैंने वहीं वहीं पे स्टॉप कर दिया था इस वजह से। तो अब आगे देखिए, ये चीज़ मैंने एक्सप्लेन आपको कर रखी है, ठीक है। नेगेटिव चार्ज है, then minus Q I because of the negative source charge, test charge test charge cancel out, और वो है भी क्या है, वन है, तो यहाँ पे आएगा आर प्लस एल का होल स्क्वायर। बात समझ में आ गई यहाँ तक, क्लियर। अब क्या करेंगे हम, टोटल सम निकालेंगे कि कितना आया। अगर फिगर आपने अच्छे से लिख लिया है तो मैं इसको इरेज करके यहीं पे कर, तो हमारे पास में अब मुझे क्या निकालना है, ई, ई पूरा का पूरा निकालना है, जो कि क्या आएगा E plus and plus E minus. Clear? E plus मेरे पास में क्या रहेगा, one by four pi epsilon naught Q I and over R minus L का होल स्क्वायर। क्लियर? एंड यहाँ पे आएगा, देखिए प्लस यहाँ पे आएगा और ये माइनस क्यू आई है because of the negative charge. ठीक है, four pi epsilon naught and R plus L का होल स्क्वायर। यहाँ तक आ गई समझ में। अब ये जो नेगेटिव चार्ज है मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ, तो मैं क्या लिखूँगी यहाँ पे इसको करके, हम इसको थोड़ा सा मिटा देंगे और ये वाला यहाँ पे इसको पूरा का पूरा हम क्या लिख देंगे, नेगेटिव। समझ आ गई बात। अब जो कॉमन है बाहर ले लीजिए। कॉमन क्या है यहाँ पे, कॉमन क्या है यहाँ पे, one by four pi epsilon naught Q common है, क्लियर, क्यू आई पूरा कॉमन है और अंदर बच जाएगा one over R minus L का whole square minus one over R plus L का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, होगी बात समझ। अब आगे देखिए, अभी तक हम किस पे काम कर रहे हैं, वेक्टर फॉर्म पे कर रहे हैं, तो यहाँ पे ई वेक्टर ही लिखिएगा, one by four pi epsilon naught Q I. अब इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे ये क्या लिखा जाएगा, दोनों का इंटू साथ में आएगा, तो ये आएगा आर प्लस एल का होल स्क्वायर और यहाँ पे क्या आएगा माइनस आर माइनस एल का होल स्क्वायर। ये बन जाएगा R A square minus B square वाला ही रूल लगेगा ना, A square minus B square, R square minus L square, या अगर हाँ ऐसे लिख सकते हो आप, अलग अलग करके भी लिख सकते हो, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है, सिर्फ आगे जाके इसको सिंप्लीफाई करना और कुछ भी नहीं है। मेन तो ऊपर वाला ही चलता है जो हमने सिंप्लीफाई करना है। यहाँ तक हो गया। अब देखिए आगे क्या करेंगे, one by four pi epsilon naught Q I and over क्या आएगा, A square plus B square plus two A B, minus है यहाँ पे ए स्क्वायर फिर minus B square and plus minus आएगा ना, तो minus minus plus, then two R L and over क्या आ जाएगा आर माइनस एल का whole square and R plus L का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, अब ये कट जाएगा, दिख रहा है आपको, ये कैंसिल आउट हो गया हमारे पास में। तो रिजल्ट क्या बचा बच्चों, अगर इस तरफ का हो गया तो इरेज कर दे। अब आगे क्या आएगा हमारे पास में, one by four pi epsilon naught, ठीक है, एंड क्यू आई यहाँ पे बन जाएगा आपके पास में four R L and over R minus L का whole square and R plus L का होल स्क्वायर। क्लियर, ये ब्रैकेट होगी क्लोज। और ये किसके इक्वल है आपके टोटल जो आपने ई ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी निकाली है इन वेक्टर फॉर्म में ही अभी तक चल रहा है। ठीक है, अच्छा we know about the relation कि रिलेशन क्या रहता है हमारे पास में कि P is equal to two L into Q.
ठीक है, टू एल इंटू क्यू, ये पी क्या है आपके पास में, डाइपोल मोमेंट। क्या है, डाइपोल मोमेंट। देखिएगा जब P vector is equal to P I के बराबर रहता है, ये एक रिजल्ट है, ठीक है। क्या रहता है रिजल्ट, ये आपका यूनिट वेक्टर का क्या होता है, जैसे कि ये एक यूनिट वेक्टर है और ये किसके बराबर होता है, वेक्टर बाय मैग्नीट्यूड के बराबर होता है। मैंने कल भी आपको ये चीज़ बताई थी, तो वहीं से ये चीज़ यहाँ पे आई है। इसका मतलब इनटू ये वो करके इधर उधर ले गए तो ये रिजल्ट इसके बराबर बन जाता है, ठीक है। अब ये जो मैग्नीट्यूड होता है, आप सोचोगे कि यहाँ पे मैम ने दो मोड़ लगाई है, ऊपर वेक्टर लगाया है, तो बच्चों जब हम किसी भी चीज़ को इस फॉर्म में लिखते हैं तो इसका मीनिंग क्या है, ये मैग्नीट्यूड ही है, तो इसको अकेला पी भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो। लेकिन अगर इसके साइड पे ये चीज़ें नहीं है, मोड़ नहीं है, अकेले सिर्फ वेक्टर है, तो ये वेक्टर मतलब वेक्टर है ये अकेला। अगर सिर्फ अकेला एक एरो जैसा लग जाएगा तो ये वेक्टर फॉर्म है, अगर साइड पर मोड़ लग जाएंगी तो ये हमारे पास में मैग्नीट्यूड की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। चला पता। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे इसको कैसे लिख सकते हैं। अब आगे देखते हैं आगे इसको कैसे लिख सकते हैं। यहाँ तक ये चीज़ अगर आपको समझ में आ गई होगी कि मैंने क्या बात करी है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में डाइपोल मोमेंट का भी समझा रखा था, ठीक है। देखिए आगे क्या लिखेंगे इसको, E is equal to one by four pi epsilon naught. अब हमने रिजल्ट पढ़ा है कि two L into Q P के बराबर होता है, तो आपने इसको उसी फॉर्म में क्या करना है, ब्रेक करना है। क्या करेंगे ब्रेक, देखिए आप टू आर को आगे ले लीजिए क्योंकि आर का तो यहाँ पे कोई काम ही नहीं है, और यहाँ पे रख लीजिए टू क्यू, टू टू ज़ा फोर क्यू एंड एल, और ये साथ में आपका चलेगा ही चलेगा जो एक्स एक्सिस का चला हुआ है, जो हमने वेक्टर फॉर्म पढ़ रखी है। एंड ओवर आ जाएगा, यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं आर माइनस एल का, हाँ अलग का स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है, ऐसे करके इसको लिख सकते हैं। चलिए हो गया। अब देखिए टू क्यू एल मैंने किसके बराबर बताया, किसके बराबर था, पी के बराबर था, लेकिन ये आई था और यहाँ पे हमने ये रिजल्ट पढ़ रखा है, तो हम इसको लिखेंगे ई वेक्टर, मतलब इंटेंसिटी ये आ जाएगा टू आर यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे आ जाएगा पी यूनिट में and over R square minus L square and इसका होल स्क्वायर। क्लियर। अब ये कैंसिल आउट अगर आपको करना है तो कर दीजिए, कोई दिक्कत भी नहीं है, कर दीजिए। तो यहाँ पे आएगा, करना है तो करिए, नहीं तो ऐसे भी इसको रहने दे सकते हैं। तो हमारे पास में रिजल्ट आएगा R over two pi epsilon naught P vector and R minus L का स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो यहाँ तक का जो रिजल्ट रहेगा बच्चों, ये हमारे पास में क्या है, आपकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी मैंने निकाली है एक एक्सियल लाइन में, एक ELECTRIC DIPOLE के अंदर, और ये कौन सी फॉर्म रहेगी हमारी, वेक्टर फॉर्म रहेगी, ठीक है। अगर जब इसका मैग्नीट्यूड करेंगे तो सिर्फ क्या करना है आपको कि वेक्टर हटाना है और मैग्नीट्यूड को लिखना है। चलिए आगे भी देखते हैं।
अब देखिए आगे हमारे पास में रिजल्ट क्या बन गया यहाँ पे, intensity is equal to R over two pi epsilon naught, clear, and P vector over R square minus L का स्क्वायर एंड होल स्क्वायर। अब इसको चाहे आप ऐसे लिखिए, चाहे इसका वेक्टर हटा दीजिए, कोई दिक्कत तो वाली बात तो है ही नहीं है, ये तो सेम ही चीज़ रहेगी। तो यहाँ तक आप ऐसे इसको लिख सकते हो। ये मैंने क्या लिख दिया है, मैग्नीट्यूड फॉर्म। चाहे आप ऐसे लिखिए चाहे आप ऐसे लिखिए, कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हमारे पास में यहाँ तक का जो आर्टिकल हुआ है बच्चों, ये ये हुआ है कि जब आपकी ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी निकाली है आपने एक एक्सियल लाइन में और ELECTRIC DIPOLE जो था ELECTRIC DIPOLE के अंदर आपने निकाली है, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन ये बनता है कि आप ये बताइए कि R is very greater than as compare to the length, तब आपके पास में रिजल्ट क्या रहेगा, ठीक है। अब ये स्पेशल केस में आ जाता है, जो स्पेशल केसेस हमारे होते हैं उसमें रहता है कि R is very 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 greater than as compare to L. तो इस केस में क्या करते हैं कि एल को हम क्या कर देते हैं, इज़ नेग्लेक्टेड, उसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं। नेग्लेक्ट करने का क्या मीनिंग है कि एल की वैल्यूज़ को हम देखते ही नहीं है। तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, E is equal to one by two pi epsilon naught R P. अब एल की वैल्यू को देखेंगे नहीं तो ये स्क्वायर है और ये स्क्वायर है तो ये बन जाएगा फोर। तो जब ये कैंसिल आउट होगा तो हमारे पास में रिजल्ट क्या आएगा, यहाँ पे लिख दूँ मैं, यहाँ पे रिजल्ट आएगा one by two pi epsilon naught P over R cube, ठीक है। ये आ गया हमारा ई। अब ई क्या है, ये दोनों जो आपका ELECTRIC DIPOLE मोमेंट है, ये टू पाई एप्सिलॉन नॉट है, ये एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो electric field intensity is inversely proportional to the R three, means कि आर क्यूब के बराबर होगा जब हमारा ELECTRIC DIPOLE कहाँ पे प्लेस्ड होगा, एक एक्सियल लाइन में प्लेस्ड होगा। ये एक टॉपिक जो है बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। इक्वाटोरियल का भी अभी मैं करवाने लगी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों को अच्छे से समझिएगा, आपके मतलब कि बन जाता है पेपर में ये, ठीक है। चलिए अब हमने क्या करना है, same as electric field intensity निकालनी है, लेकिन किस पे निकालनी है, इक्वाटोरियल जो भी आपका फिगर है उस पे निकालनी है। देखिए तो इसके लिए हमें एक ट्रायंगल चाहिए, ठीक है। ट्रायंगल की सारी साइड, दो साइड्स आपस में बराबर होनी चाहिए। एक साइड पे आप नेगेटिव क्यू ले लोगे, एक साइड पे आप पॉजिटिव क्यू ले लो ले लोगे। सेम केस वही है, बस फ़र्क इतना पड़ता है कि आपने एक ट्रायंगल के ऊपर जाके बीचों बीच उसके पॉइंट कंसीडर किया है, मीनिंग कि यहाँ पे जाके आपने वो प्लस का पॉइंट जो था, टेस्ट चार्ज जो था, यहाँ पे प्लेस किया है, ठीक है। अब ये दोनों आपके सोर्स चार्ज है, ठीक, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना रहता है, टू एल, बिकॉज ये क्या है, डाइपोल है। और यहाँ पे अगर मैं सेंटर पॉइंट रख दूंगी तो ये एल एल में क्या हो जाएगा, डिस्टिंग्विश हो जाएगा, ठीक है। अब इसको आप ज्वाइन करना तो मिला दीजिए, इसको आप ओ नाम रखना ओ रख दीजिए, ए रखना ए रख दीजिए, बी रखना बी रख दीजिए, आपकी इच्छा है, समझना है आपको बच्चों, रट्टा नहीं मारना है, ठीक है। अब यहाँ तक बात हो गई ख़त्म।
क्लियर। अब हम आर जो लेते थे वो दो चार्जेस के बीच का डिस्टेंस लेते थे कि कितना आएगा, कि हमारा सोर्स चार्ज कहाँ पे रखेंगे, टेस्ट चार्ज कहाँ पे रखेंगे, तो वो यहाँ पे आएगा हमारा आर और यहाँ पे आएगा आर, यहीं पे आएगा कि नहीं, नहीं नहीं, वो यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा, वो यहाँ पे आएगा बीच में से, सेंटर से उसके, यहाँ से, ए, यहाँ से ये आर आएगा। ये आपका एल हो गया और ये आपका एल हो गया और ये वाली लाइन जो है आपकी ओ से पी तक आपकी क्या हो गई, एल आर हो गई। अब मुझे ए पी का ढूंढना पड़ेगा और बी पी का भी ढूंढना पड़ेगा। चलो वो तो बात की बात है, फिगर को समझिए कि मैंने एक डाइपोल लिया, डाइपोल को मैंने जैसे डिस्टेंस था वो अलग कर दिया, इसके बीचों बीच यहाँ पे जाके मैंने एक टेस्ट चार्ज प्लेस कर दिया। अब ये अपनी फील्ड इधर भी बनाएगा, इधर भी बनाएगा, इधर भी बनाएगा, इसकी मर्जी कहाँ कहीं पे भी जाएगी। तो ये फील्ड ऐसे करके ये फील्ड बनाएगा आगे। क्लियर। अब हमें क्या निकालनी, ELECTRIC FIELD इंटेंसिटी निकालनी, सेम ऐसे वैसे करेंगे, पहले पॉजिटिव चार्ज से निकालेंगे फिर नेगेटिव चार्ज से निकालेंगे। तो चलिए पहले निकाल लेते हैं प्लस से, प्लस के चार्ज से। तो क्या रहेगा, Coulomb force by test charge, ठीक है, Coulomb force by test charge. Q क्या है यहाँ पे लिया हुआ हमने, टेस्ट चार्ज है। तो इस केस में मेरा टेस्ट चार्ज कितना है बच्चों, वन है, क्योंकि यूनिट चार्ज है। तो यहाँ पे आएगा one by four pi epsilon naught positive Q and positive Q यहाँ पे है तो ये बन जाएगा वी पी का whole square and by test charge means कि ओवर वन, तो वो ऐसा ही रहेगा। ठीक, अब मुझे क्या फाइंड आउट करना है, वी पी निकाल लीजिए। वी पी कितना आ जाएगा मेरे पास में, यहाँ पे क्या आएगा VP, hypotenuse is equal to क्या रहेगा, पाइथागोरस थ्योरम लगेगी ना यहाँ पे, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. Hypotenuse यहाँ पे ऐसा का ऐसा ही रहेगा और परपेंडिकुलर यहाँ पे है बच्चों आर प्लस एल दोनों का स्क्वायर और अंडर रूट, तो ये रिजल्ट आएगा हमारे पास में एच का। ठीक है, लेकिन एच स्क्वायर बोला है तो यहाँ पे चल पड़ेगा ये R square plus L square, तो one by four pi epsilon naught Q over R square plus L square. Clear बात? ठीक है, अब चलते हैं हम दूसरे पे, दूसरे की तरफ चलते हैं, नेगेटिव इंटेंसिटी निकालते हैं। वही चीज़ कि एफ बाय क्यू करेंगे, Q is the positive test charge जो कि प्लस वन है, तो फिर क्या आएगा one by four pi epsilon naught है ना, और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज मीन्स कि नेगेटिव। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब हमारे पास में उधर का भी डिस्टेंस सेम ही रहेगा, अगर उधर भी पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो अगेन ये भी हाइपोटेनियस ही रहेगा, तो यही रिजल्ट आ जाएगा आर स्क्वायर प्लस एल का स्क्वायर। ठीक है, अब हम इसको लिख लेंगे ई नेगेटिव को is equal to minus Q over four pi epsilon naught and R square plus R square. बात समझ में यहाँ तक आ गई है कि कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, जैसा जैसा आपने पढ़ रखा है बस वैसे वैसे इसको लेके चलना है।
तो बच्चों यहाँ तक समझ में आया आपको? ये अभी अभी इसको ध्यान से समझिएगा, यहाँ तक अगर चल गया पता तो आगे हम देखते हैं। अब मुझे क्या निकालना है, दोनों का सम निकालना है कि ई टोटल ई कितना निकलेगा। आप मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, जो पिछला जो आर्टिकल था आपका उसमें हम क्या करते थे, आपका एक्स एक्सिस में देखते थे कि एक्स एक्सिस में ही होना चाहिए, एक्स लाइन में ही होना चाहिए, जिसमें कि एक डायरेक्शन हमको दे रखी थी, ठीक है, और जिसमें हमने उसका रिजल्ट निकाला था इन वेक्टर फॉर्म में। बेटा इसमें हम जो रिजल्ट आपका निकालेंगे वो निकालेंगे मैग्नीट्यूड फॉर्म में। जब मैग्नीट्यूड फॉर्म लिखते हैं तो आपका प्लस और माइनस जो है वो नहीं पूछा जाता। मतलब कि अगर मैं ई नेगेटिव को इन मैग्नीट्यूड में लिखूंगी तो मैं डायरेक्ट उसको क्या लिख दूंगी, one by four pi epsilon naught and Q R square plus L का स्क्वायर। क्लियर? क्योंकि नेगेटिव और पॉजिटिव जो आपके पास में साइन आते हैं ये हमें डायरेक्शन बताते हैं। तो यहाँ पे हमारा डायरेक्शन का कोई भी ऐसा काम नहीं है जिसकी वजह से हमने उसको क्या लिख देंगे, इसी फॉर्म में लिख देंगे। तो ओवरऑल हमने क्या निकाला, हमने ये निकाला कि जो ई प्लस हमारा पॉजिटिव इंटेंसिटी थी उतनी ही इंटेंसिटी मेरी किस में थी, नेगेटिव में थी, ठीक है, उतनी ही आई ना। यहाँ पे अगर आप डिस्टेंस देखोगे तो डिस्टेंस में भी कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ फ़र्क इतना पड़ा है कि एक प्लस का चार्ज है एक माइनस का चार्ज है। जब हम डायरेक्शन को देख ही नहीं रहे हैं, मैग्नीट्यूड निकाल रहे हैं, तो वो साइन को भी हम नहीं देखेंगे। तो हमारे पास में रिजल्ट ये आ जाएगा one by four pi epsilon naught Q by over R square plus L square. Clear? यहाँ तक होगी बात खत्म। प्लस और माइनस दोनों क्या है, बराबर है। अब आपने प्लस वन के अंदर triangle law of vector addition पढ़े होंगे, parallelogram law of vector addition पढ़ा था, पॉलीगन का पढ़ा था। तो उसके अंदर क्या करते थे हम, रूल्स रखते थे कि एक पहला तो वेक्टर आता था जिसमें हम वेक्टर वेक्टर को प्लस करते थे, एक आपका आता था मैग्नीट्यूड का फॉर्म। तो मैग्नीट्यूड का फॉर्म ऐसे रहता था जैसे क्या, ई प्लस वन का स्क्वायर, ई माइनस का square and E plus one E minus cos two theta, ये रिजल्ट आपका रहता था उसमें, ठीक है, याद होगा आपको। ये ई प्लस का स्क्वायर प्लस ई माइनस का square and two E plus E minus cos two theta, याद होगा आपको जब हम क्या करते थे कि टोटल उसका रिजल्ट निकालते थे इन मैग्नीट्यूड फॉर्म में। अभी हमने देखा कि दोनों क्या हैं हमारे पास में इक्वल है, तो चाहे आप यहाँ पे प्लस की वैल्यू रख लो, चाहे आप यहाँ पे माइनस की वैल्यू रख लो, तो ये रिजल्ट कुछ इस तरीके का बनेगा, ठीक है। यहाँ पे भी हम लिख सकते हैं two E plus E plus sorry and E plus, तो यहाँ पे आ जाएगा कॉस टू थीटा। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये रिजल्टन हमारे पास में क्या बन जाएगा, टू ई प्लस का स्क्वायर एंड यहाँ पे भी E two E plus two का कॉस टू थीटा, ये बन जाएगा। क्लियर? अब इसमें देख लीजिए जो आपको कॉमन लेना है कॉमन ले लीजिए बाहर, under root two one plus cos two theta बचेगा आपका, है ना। तो यहाँ पे आएगा हमारे पास में under root टू ई प्लस टू का स्क्वायर, इसमें भी है इसमें भी है, इन दोनों में कॉमन हम बाहर क्या करेंगे, ऐसे करके ले लेंगे। क्लियर। अब आपके पास में रूल रहता था, एक तो रहता था माइनस में, एक रहता था प्लस में। माइनस वाला होता था साइन में, तो प्लस वाला किसमें होता था, कोस में। तो टू ई प्लस टू का square and cos square theta, cos square theta, यही था बच्चों, कॉस स्क्वायर थीटा या कॉस, कॉस स्क्वायर थीटा ही आता था। हाँ, two cos square theta, two cos square theta, two cos square theta आता था, ठीक है। जब इस तरीके की फॉर्म हमारे पास में बनती थी, one plus cos two theta is equal to two cos square theta. Clear. चलें आगे, अब यहाँ तक होगी बात समझ में। अब हम क्या निकाल रहे हैं, इसका मैग्नीट्यूड फॉर्म निकाल रहे हैं। तो मैग्नीट्यूड फॉर्म में क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे सारा का सारा। यहाँ तक आपको समझ में आ गया है, ठीक है। अब आगे क्या करते हैं, जरा यहाँ वाला फिगर थोड़ा सा इरेज कर देते हैं और यहाँ पे करते हैं इसको आगे। ठीक है, अब नेक्स्ट में यहाँ पे क्या आता है हमारे पास में, इसको सॉल्व कर लेंगे। ये बनेगा E under root four E plus का square and cos square theta, है ना, कॉस स्क्वायर थीटा है, ठीक है, टू कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। इसको अंडर रूट से बाहर निकालेंगे, अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो क्या बनेगा, ये भी आपका हट जाएगा, ये बनेगा two E plus and plus and cos theta. अब ई प्लस आपने क्या निकाला था, one by four pi epsilon naught Q over R square plus L square and into cos theta. मैंने फिगर हटा दिया सारा, कोई नहीं, चलो इनटू कॉस थीटा, ठीक है। अब मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है बच्चों, कॉस थीटा की निकालनी है, ऐसे करके। तो फिगर मुझे थोड़ा सा याद है, ऐसे करके था, ठीक है। थीटा का ध्यान रखना, थीटा यहाँ पे था, यहाँ पे था, और मुझे निकालना था कॉस थीटा। तो ये था आपके पास में एल और ये था आर और ये था कितना, R square plus L square था। क्लियर, यही वैल्यूज थी ना। अब हमारे पास में वही है क्या, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, बेस ओवर हाइपोटेनिस, बेस यहाँ पे एल है, हाइपोटेनिस यहाँ पे एल स्क्वायर और R square plus L square है। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दीजिए, then E is equal to two four pi epsilon naught, clear, Q भी है साथ में, ये क्यू भी है, और कॉस थीटा की जगह पे, सॉरी ये क्यू की जगह पे आगे ये भी है, एल स्क्वायर है, into L over R square plus L square. यहाँ तक बात पता चल गई। अब आपको साफ दिख रहा होगा कि ऊपर क्या बन रखा है, ऊपर बन रखा है हमारे पास में डाइपोल मोमेंट। चलिए करके दिखाते हैं आपको, यहाँ पे करके दिखाते हैं। ये बन गया हमारे पास में, ये देखिए टू क्यू एल। तो डाइपोल मोमेंट किसके बराबर होता था बच्चों, product of the charge and distance between them, means की टू एल। तो यहाँ पे मैं क्या लिख लूँगी, पी, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा E is equal to P over four pi epsilon naught one over R square plus L square, R square plus L square का होल स्क्वायर, क्योंकि टू टाइम आ रहे थे ना, ये टू टाइम आ रहे थे तो होल स्क्वायर करते हैं। क्लियर। अब देखिए ये सारी जो चीज़ें हैं कांस्टेंट है हमारी, अगेन वही करेंगे कि R is very greater than as compare to L, जिसकी वजह से एल को क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। Then E is equal to P over four pi epsilon naught one by R की पावर फोर, और ये सारी जो चीज़ें हैं हमारी कांस्टेंट है तो इसको लिखेंगे inversely proportional one by R की पावर फोर। तो बच्चों ये कई बार वन मार्क का क्वेश्चन भी मल्टीपल चॉइस में बन जाता है कि बताइए कि एक्सियल के अंदर जब हम एंड ऑन पोजीशन का कर रहे थे तो तब हमारे पास में क्या रिलेशन था बिटवीन डिस्टेंस बिटवीन द, ये जो आर क्या क्या है, ये आर आपको याद है या आर क्या है? आर हमारे साथ में वो है जहाँ पे हमने सोर्स चार्ज को प्लेस करा था, मतलब कि जहाँ पे मेरी फील्ड थी, ठीक है, between the dipole moment and वो प्लस वन मीन्स की unit positive charge, unit positive charge के जो बीच का डिस्टेंस था that is your R. Clear. तो ये हमारा आता है फॉर इक्वेटोरियल के लिए, इसको याद रखिएगा इक्वेटोरियल के लिए। और जो आपके पास में E inversely proportional to R cube आता था वो फॉर एक्सियल लाइन के लिए आता था। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे ये दोनों, आई होप आपको समझ में आए होंगे। अभी मैंने अच्छे से मेरा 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 कोशिश यही था कि मैं आपको एक्सप्लेन करके बता सकूँ ताकि आपको ये रटना ना पड़े, आपको सिर्फ फिगर पे काम करना है, चीज़ों को अंडरस्टैंड करना, फिर जैसा मर्जी होगा आप उसको आराम से कर सकते हो। ठीक है, चलें आगे। अब थोड़ा सा अब आगे तो नहीं, थोड़ा सा मैं आपको हल्का सा बताऊंगी अबाउट द चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि अगले आने वाले टॉपिक में हमें बहुत ही हेल्पफुल रहता है। देखिए चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का क्या सीन रहता है। देखिए मैंने ये कोई बॉडी ली है, कुछ भी मैंने ये कोई बॉडी ले ली है। अब यहाँ पे क्या है, ये सभी के सभी अंदर क्या है, इसके अंदर चार्ज है। क्लियर है, ये सारे क्या है, चार्ज है, ये ये चार्ज है। लेकिन मुझे ये नहीं पता कि इसमें टोटल नंबर ऑफ चार्जेस कितने हैं, इसमें टोटल नंबर ऑफ चार्जेस कितने हैं, तो मैं इसको कैसे निकालूंगी। इसमें मतलब कि चार्ज है, मैंने पूरा चार्ज से भर दिया, पर मुझे ये नहीं पता कि सिंगल पॉइंट पे कितना निकलेगा, टोटल में कितना निकलेगा, एक लाइन में कितना निकलेगा। तो जिसके लिए उन्होंने हमें कुछ रूल्स दे रखे हैं। अगर मेरे पास में एक सिंगल कोई वायर है, जैसे कि जिसकी ना लेंथ है, जिस लेंथ तो है सॉरी, ना उसकी ब्रेड्थ है, ना उसकी चौड़ाई है, ना मोटाई है, ठीक है, सिर्फ उसकी एक लेंथ है, ठीक है। तो अगर मुझे इसके अंदर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करने हैं कि मुझे इसके अंदर चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो उसका एक रूल रहता है बच्चों, lambda is equal to Q by L रहता है। यहाँ पे जो एल क्यू होगा ये आपके पास में टोटल नंबर ऑफ चार्जेस होंगे, टोटल नंबर ऑफ चार्जेस होंगे, जिसको हम निकालते थे एन ई करके, याद होगा आपको, ठीक है, एन ई करके। खैर इसमें इतना एन ई का इसमें इतना काम नहीं है, पर ये साथ साथ में आपने याद भी रखते चलना है, ठीक है। अब यहाँ पे एल जो आता था ये हमारे पास में टोटल लेंथ थी किसकी, वायर की, टोटल लेंथ ऑफ वायर।
Clear? Total length of wire. तो आगे आपका जो आर्टिकल्स आएंगे उसमें बोलेंगे कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करिए एक लॉन्ग वायर के अंदर, तब आपने क्या रिजल्ट याद रखना है कि lambda is equal to Q by L. इसको स्मॉल लेटर क्यू में भी आप लिख सकते हो, क्यू में भी लिख सकते हो। तो वहाँ पे टोटल चार्जेस जब आप लिखते थे तो याद होगा आपको, आप लिखते थे lambda into L is equal to Q, इसी से ये रिजल्ट आता। आपको रिजल्ट पे ध्यान रखना है कि मैं बोलना क्या चाह रही हूँ, ज़्यादा दिमाग को मत हिलाइए, सिर्फ रिजल्ट याद रखिए कि lambda is equal to Q by L and lambda into L is equal to Q. चल गई बात पता। अब यहाँ से मैंने क्या कर दिया, ये इसी का नाम क्या है, linear charge distribution. Linear charge distribution. Linear का मतलब स्ट्रेट लाइन होता है, एक सिंगल लाइन होता है। अब देखिए मेरे क्या बन जाएंगे, यूनिट्स बन जाएंगे। Then lambda is equal to charge in coulomb and length in metre या सेंटीमीटर, कुछ भी आप लिख सकते हो। आई थिंक सेंटीमीटर मीटर ही होगा। Lambda is equal to C and metre per metre. Clear? ठीक है। अब हम आते हैं इसके आगे। ये तो थी बात एक सिंगल आपकी लाइन की। अगर मुझे कोई शेप ऐसी दे रखी है कि जिसका क्या है, सरफेस एरिया होता है, क्या होता है, सरफेस एरिया होता है। सरफेस एरिया होगा मतलब कि एरिया पे डिपेंड होगा, तो उसको बच्चों हम क्या डिनोट करते थे, सिग्मा से। एंड यहाँ पे फिर से again total charge by S. S क्या है, किसी भी चीज़ का सरफेस एरिया, किसी भी चीज़ का सरफेस एरिया वो डिपेंड करता है कि किस चीज़ का आपको एरिया दे रखा है, ठीक है। सर्कल का ही दिया जाता है, पाई आर स्क्वायर ही लेते हैं हम यहाँ पे। Then sigma into S is equal to Q, means की टोटल चार्ज अगर हम मुझे किसी सर्कल में किसी ऐसी चीज़ में निकालनी है, then sigma into S, again unit, unit क्या बनेंगे, charge in coulomb, and area किस में आता था, मीटर स्क्वायर में, मीटर स्क्वायर में, length into breadth metre square में, तो ये बन जाएगा कूलम पर मीटर। अब ये चेक कर लेना कि सेंटीमीटर है या मीटर है, बाकी तो ये है कि यूनिट्स आप इस तरीके से उसके बनाओगे। क्लियर? अच्छा, इसका क्या नाम था, surface charge distribution, area, I think area charge distribution, ठीक है, area charge distribution, surface area charge distribution, distribution. Clear? अब इसके बाद आता था हमारे पास में वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या रहता था, जैसे आपका सफियर है, ठीक है, सॉलिड स्फीयर है या होलो स्फीयर है, कुछ भी है, स्फीयर के अंदर क्या रहेंगे, चार्जेस अंदर होंगे। तो अब वो वॉल्यूम का क्या काम है कि इसके अंदर डिपेंड करेगा कि आपके कितने चार्जेस आ सकते हैं, ठीक है, वॉल्यूम के अंदर, तो उसको हम रो से डिनोट करते थे and total charges by V, volume charge distribution, इसको क्या कहते थे हम, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन।
डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। अगेन हमारे पास में क्या आ जाएगा, टोटल चार्ज इसमें भी निकालें तो याद रखिएगा कि volume into rho and into sorry is equal to Q, Q is the total charge. अब यहीं से आपका यूनिट भी बन जाएगा, यह कूलम में आएगा और वॉल्यूम किस में आता है, मीटर क्यूब में आता है, तो ये बन जाएगा इस तरीके से आपका ये रिजल्ट आ जाएगा। Clear, coulomb per cube, metre per cube. Clear. तो बच्चों अब जो नेक्स्ट जो सेशन होगा हम इसके आगे के ही आर्टिकल आपके चलाएंगे फर्स्ट चैप्टर के। फर्स्ट चैप्टर भी बहुत ज़्यादा बड़ा है, पर मेरी कोशिश ये रहेगी कि कम टाइम में आपको करवा सकूँ ताकि रिवीजन आपकी क्विकली हो जाए। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट सेशन में बताइए भी कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, या कोई भी आपको दिक्कत रह रही है तो। और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.